हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो विजन UPPSC, मेरा नाम वन्दना सिंग है, इस वीडियो में हम UPPCS Pre 2019 के लिए मौक टेस्ट नंबर 6 डिसकस करेंगे यह हमारा करेंट अफेर क्रेश कोर्स है, आप इस नंबर पर वाट्सेप करके रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं आप टेस्ट सीरीज का भी रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, इस नंबर पर वाट्सेप करके इस मौक टेस्ट की PDF हमारे टेलिग्राम चैनल विजन UPPSC पर अवेलेबल होगी, आप महां से इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं कोशन नंबर वन, बहरत के सम्विधान के निमलिकित प्रवधानों में से कौन सा 26 नवंबर 1949 से तकाल प्रभाव प्रदान किया गया था? एक नागरिक्ता, दो अपातकाली प्रावधान, तीन चुनाव, चार संग्य विवस्था तो इसका आंसर है, आंसर D, 1, N, 3, मतलब जो नागरिक्ता है और चुनाव है वो जब हमारा immediate effect जब हुआ तो Constitution का निवंबर 26, 1949 से लागू हो गया था कोशन नंबर टू, निमलिकित कत्नों पर विचार करें पहला, डॉक्टर सचिदानन सिना, सम्विधान सभा के अनिंतिम अध्यक्ष चुने गए, दूसरा, स.C. मुखर जी को सम्विधान सभा का उपाध्यक्ष चुना गया था आंसर इसका है, बोथ 1 and 2, तो दोनों स्टेटमेंट्स सही है, डॉक्टर सचन अंदन जो सिना थे, वो प्रवीजनल प्रेजिडेंट थे, कॉंस्टिटिएंट असेंबली के और उसके बाद जो फॉस्ट हमारे प्रेजिडेंट बने थे, डॉक्टर राजेंट साथ बने थे, और सेकंड स्टेटमेंट भी सही है, वाइस प्रेजिडेंट एस्टी मुखर जी थे Q2 है, भारतिय छेत्र में दो जुआला मुखी दीप है, इसका आंसर है D, नारकोंडम एन बेरन, तो नारकोंडम और बेरन आइलेंट वो वालकेनिक आइलोंड है Q4, निमलिकित में से कौन हिमाले के गठन से संबंदित है, आंसर C, फोल्डिंग ऑफ दा जियो सिंक लाइन Q5, इल्थित्मिश दुआरा पेश किये गए तामबई के सिक्के, क्या थे? आंसर B, जित्तल, तो इल्थित्मिश ने जो कॉपर कॉइन इंट्रिज किये थे, उनका नाम था जित्तल Q6, who was the contemporary of both वर्दमान महावीर एन गौतम बुद्ध? Q7, who played Socrates to the first generation of the English-educated young man of Bengal? Q8, according to new system of highway, which direction national highway are numbered even? तो जो new system of highway introduced हुआ है, उसमें जो national highway, जो even numbered है, उनका direction क्या है? आंसर C, north and south, तो north and south को जितने भी highway अगर जा रहे होंगे, तो उनका जो number होगा, वो even में होगा, और east to west में जितने highway जा रहे होंगे, उनका number odd में होगा Q9, which of the following scheme of the Uttar Pradesh is related to reducing maternal and infant mortality in state? बतलब राज्य में जो मात्र और शिश्यू मृत्यूदर है, उसको कम करने के संबदित, जो योजना है, वो कौन सी है? Aanser C, kangaroo mother care, योजना Q10, in India, the strategic crude oil storage are currently located in 1. पैदूर, 2. विशाखापत्नम, 3. मैंगलूरू, 4. चैनली Aanser C, 1, 2, 3 तो जो strategic crude oil storage है, वो हमारा प्रिजेंट है पैदूर में, विशाखापत्नम में और मैंगलूरू में Question number 11, North Korea is located between which of the following area? Options है, इसका answer है, answer B, Korea Bay and Sea of Japan North Korea, Korea Bay and Sea of Japan के बीच में located है Question number 12, India has pledged how much amount of aid to the United Nations Relief and Work Agency for Palestine Refusee, तो Palestine जो Refusee हैं, उसके लिए इंडिया ने कुछ amount pledge किया है United Nations Relief and Work Agency के लिए, तो वो amount है, answer A, dollar 5 million Question number 13, which state government has signed pact with the regional integrated multi-hazard early warning system जिसको हम rhymes भी कहते हैं, for effective disaster management Answer C, Odisha Question number 14, which Indian cricketer has recently inducted into ICC Cricket Hall of Fame Answer D, Rahul Dravid Question number 15, as per US State Department 2018, trafficking in person report which country has been tagged worst human trafficking nation, तो सबसे खराब मानव तसकरी वाला जो रास्टर है, वो कौन सा है Answer C, North Korea Question number 16, which of the following is the world first medicine made from marijuana that has been approved by the US Food and Drug Administration Answer B, Epidiolex Question number 7, green muffler is a technology to reduce Green muffler जो technology है, वो किसको कम करने के लिए है Answer B, noise pollution, पतलब जो धोनी प्रदूशन है, उसको कम करने के लिए green muffler टेक्नॉजी है Question number 18, pollen are produced in जो पराग है, वो उत्पन होते हैं Answer D, enter Question number 19, the Sufi work Kashaf ul-Mazhab was written by Answer A, Abul Hasan, Al-Huswiri Question number 20, an objective of the National Food Security Mission is to increase prediction of certain crop What are these crop, उसका एक उद्देश है, कि कुछ फसलों का उत्पादन बढ़ाना, वो फसले कौन सी है Answer B, rice, मतलब चावल, wheat, गेहूं, और pulses, मतलब दाल तो National Food Security Mission का जो एम है, वो चावल, गेहूं और दाल, जो ये crops हैं, उनका prediction बढ़ाने का है हमारा mock test ही फिनिश होता है, thank you and all the best